तो अपनी पिछली Attack on Titan वाली वीडियो में हमने नाइन टाइप्स ऑफ Titans के बारे में जाना था और आज की वीडियो में हम Titans के पूरे HISTORY पे बात करने वाले हैं। यानी कि हम ये जानेंगे कि आखिर इन Titans का इजाद कैसे हुआ और ये जो बड़े बड़े वॉल्स आप देखते हो सिटी में, वो ऑब्वियसली ह्यूमंस तो नहीं बनाए होंगे, तो Titans का हाथ इसमें किस तरह से था। तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, पॉपकॉर्न रेडी कर लो, क्योंकि वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है, साथ ही ढेर सारे स्पॉयलर्स भी होंगे, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो सबसे पहली जो टाइटन शिफ्टर थी उसका नाम था यमीर। अब इसके बारे में थोड़ा सा अगर हम बैकग्राउंड जानते हैं तो हमें पता चलता है कि 2000 साल पहले यमीर के गांव पे एल्डियंस ने अटैक करके कब्जा किया था। ऐसे में गांव के सारे लोगों को किंग फ्रिट्ज ने अपना गुलाम बना लिया था। यहाँ यमीर बिना कुछ कहे अपने गुलामों वाला काम करती थी और उनके टंग्स वगैरह को भी काट दिया गया था। तो एक रात ऐसा होता है कि यमीर फेंस का गेट खोल देती है जिससे कई पिग्स बाहर निकल जाते हैं। ऐसे में किंग फ्रिट्ज सारे गुलामों को बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये हरकत किसने करी है। सब एक साथ पॉइंट करते हैं कि भैया यमीर की ये हरकत है। ऐसे में किंग फ्रिट्ज यमीर को आजाद कर देते हैं, लेकिन आजाद आजाद नहीं, क्योंकि वो उसके पीछे अपने सोल्जर्स और कुत्ते लगा देते हैं। बेसिकली कहा जाए तो उसको हंट किया जा रहा था। अब यमीर उन लोगों से भागते हुए एक पेड़ के नीचे आ जाती है जिसके नीचे में एक होल था, काइंड ऑफ केव जैसा बना हुआ था। यमीर बचने के लिए उसके अंदर चली जाती है, आगे बढ़ती रहती है और अल्टीमेटली वो पानी में गिर के डूबने लगती है। अब मुझसे ये मत पूछना कि पेड़ के अंदर एक लेक कहां से आ गया, इसका एक्सप्लेनेशन मेरे पास भी नहीं है, लेकिन हाँ हो रहा है यहाँ, मान लो। खैर, पानी में डूबते हुए यमीर को एक समथिंग क्रीचर दिखता है। अब ये समथिंग क्रीचर कौन है ये तो मुझे भी नहीं पता, आप लोगों को पता हो तो कमेंट्स में जरूर बताना। हाँ, लेकिन मुझे इतना जरूर पता है कि ये क्रीचर यमीर के साथ चिपक जाता है और वहां एक ब्लास्ट होता है जिसके बाद हमें Attack on Titan का पहला टाइटन मिलता है जो कि था द फाउंडिंग टाइटन। अब किंग फ्रिट्ज देखते हैं कि यमीर का तो ये टाइटन रूप बड़ा ही ताकतवर है, तो भैया वो बाजी ही यहाँ पलट देते हैं। जी हाँ, वो वापस से यमीर को गुलाम बना लेते हैं ताकि वो फाउंडिंग टाइटन के पावर्स का इस्तेमाल अपने बेनिफिट के लिए कर सके।
पार्टी बदल लिया साला।
अब पहले तो यमीर इस फाउंडिंग टाइटन से बेसिक काम वगैरह लेते हैं, मतलब बेसिक हेल्प जो होता है, लेकिन धीरे धीरे प्रमोशन होता है उसके काम में। मतलब हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं फाउंडिंग टाइटन अब किंग फ्रिट्ज के आर्मी में भी सेट हो गई थी। यमीर अपने टाइटन पावर का इस्तेमाल करके मार्ले आर्मी से फाइट करने में काफी मदद करती है। यहाँ मैं ये भी क्लियर कर दूं कि इस पॉइंट तक मार्ले और एल्डियन एम्पायर जो थी वो एक दूसरे के दुश्मन थे। अब किंग फ्रिट्ज देखता है कि भैया ये टाइटन की पावर तो अमेजिंग है, तो ऐसे में वो यमीर को प्रेग्नेंट कर देता है जिससे उसके होते हैं तीन बच्चे। ये तीनों बेटियां ही थी जिनका नाम था रोज, मारिया और शीना। अब याद है पैराडाइज आइलैंड जहां पे एरन रहता है, वहां के वॉल्स का नाम क्या है? हाँ यही है, रोज, मारिया, शीना, इनके नाम पे ही रखा गया। अब यहाँ पे एक बात ऑब्वियस है कि यमीर के टाइटन फॉर्म का इस्तेमाल करके कहीं ना कहीं एल्डियन एम्पायर टॉप पे आ गई थी। जी हाँ, मार्ले एकदम हार चुके थे, लेकिन एक दिन राजा के सभा में जब सारे इंपॉर्टेंट लोग एक साथ थे और वहां मार्ले के सोल्जर्स जो थे उनसे माफी मंगवाया जा रहा था, जान की भीख मांगी जा रही थी, तब एक सोल्जर भाला उठाकर किंग को ही मारने की कोशिश करता है, लेकिन बीच में आ जाती है यमिर। तो ये भाला यमिर को इंपेल कर देता है और इस पॉइंट पे भी किंग फ्रिट्ज यमिर को उठने कहता है, क्योंकि ऑब्वियसली वो उसकी गुलाम थी। अब इस भाले से यमिर के टाइटन फॉर्म को तो ऑब्वियसली कुछ नहीं होता, बट स्टिल यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि यमिर अपने ओरिजिनल फॉर्म में थी, तो हाँ ये भाला कहीं ना कहीं उसको दिक्कतें दे रही थी। शायद यही वजह है कि यमिर इस अटैक के बाद बच नहीं पाई। वैसे कई लोग ये भी मानते हैं कि यमिर के अंदर जीने की इच्छा थी ही नहीं, और ये भी रीजन हो सकता है कि वो जिंदा नहीं बची। अब इसका रियल रीजन क्या है कि यमिर क्यों मारी गई, ये मुझे एग्जैक्टली नहीं पता। कई थियरीज है, तो आपके पास कोई अलग थियरीज है तो कमेंट सेक्शन खुला है, वहां जाओ अपनी थियरीज लिख दो। अब नीचे गए ही हो तो हमें Discord पे भी फॉलो कर लेना और Instagram पे भी फॉलो कर लेना। अभी Instagram का लिंक हमारा चेंज हो चुका है, पहले मैंने एक अलग पेज बनाया था रियल Loginion करके, बट अब मैं हॉन्टिंग ट्यूब वाले पेज पे ही इसको कंबाइन कर रहा हूँ, पेज का नाम भी चेंज करके अपने नाम पे रख रहा हूँ। तो हाँ, Instagram का जो पुराना पेज था वो कहीं ना कहीं मैं डिलीट कर दूंगा आफ्टर सम टाइम, नए वाले पेज पे फॉलो करो, हर जगह लिंक चेंज हो जाएगा। Coming back to story, Ymir के मरने के बाद किंग फ्रिट्ज ने अपनी तीनों बेटियों को यमीर के शरीर के टुकड़े खिला दिए। I know बहुत डार्क हो रहा है ये एनिमे, बट किंग फ्रिट्ज ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो यमीर के टाइटन पावर को इनहेरिट करना चाहते थे अपने ब्लड लाइन में, और वो कहते भी हैं कि आगे भी हमारी फैमिली में ऐसा ही होते रहेगा, यानी कि अपनी जो बच्चे होंगे, उनके जो बच्चे पैदा होंगे वो अपने माँ बाप के शव को खा लेंगे। ये बात क्लियर भी तब हो जाती है जब किंग फ्रिट्ज अपने मौत के करीब थे और वो अपने बच्चियों से कहते हैं कि तुम्हें भी जल्दी जल्दी बच्चे पैदा करना है और अपने बच्चों को अपना लाश खिला देना है ताकि ये Titans की पावर इनहेरिट होती रहे। यूजुअली लोग अपना धन पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर करते हैं, लेकिन यहाँ Titans की पावर पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर की जा रही है। अब यहाँ मैं एक बात बताना भूल गया कि यमिर की जब मौत हुई थी तो वो एक ऐसे जगह पे पहुंच गई थी जिसे हम the paths कह सकते हैं। यहाँ एक light ray kind of thing है जिससे कि ब्रांचेस निकल रहे हैं और जितने ज्यादा ब्रांचेस है समझ जाओ उतने इंसान के अंदर यमिर का खून है। यहाँ पे यमिर खुद को रॉयल ब्लड का गुलाम मानती है। वो यहाँ पे सैंड की मदद से नए Titans का रूप बनाती है। अब यमिर के मरने के 1700 साल बाद तक आठ डिफरेंट Titans का इजाद हुआ और यहाँ पूछ सकते हैं कि यमिर तो एक ही टाइटन थी ना, तो ये आठ Titans कहां से आए? थांबा थांबा सब बताऊंगा, पहले ये जान लो कि यमिर के अंदर नौ Titans की पावर थी। तो जब यमिर की तीन बेटियों ने उसके शव को खाया तो ऐसे में तीन और Titans क्रिएट हो गए and then generation by generation चलता रहा, बच्चे आते रहे, तो ऐसे में total nine types of Titan हो गए। वैसे Titans बहुत सारे हैं लेकिन उनका टाइप नाइन ही है। अब मैं आपको यहां बता दूं कि जो भी टाइटन बनता है वो सिर्फ तेरह साल तक ही जी सकता है, और ऐसा शायद इसलिए क्योंकि यमिर भी टाइटन बनने के बाद तेरह साल के बाद ही मारी गई थी। तो हम कह सकते हैं कि काइंड ऑफ ये यमिर का शाप है, एक तरह का कर्स, जहां कोई भी अगर टाइटन फॉर्म को इनहेरिट करता है या किसी तरह से पाता है तो वो उस पॉइंट से सिर्फ तेरह साल तक ही जी पाएगा। तो ये तो थी Titans की HISTORY, लेकिन चलिए हम जानते हैं कि कैसे मार्ले नेशन इतना पावरफुल हो चुका है और एल्डियंस की हालत इतनी पतली क्यों है। तो the battle of Troas, जिसमें अपना मेन कैरेक्टर बड़े से पत्थर को उठा के वॉल मारिया के होल को भरा था, उसके सौ साल पहले 145 फिफ्थ ऑफ एल्डियन किंग, जिसका नाम कार्ल फ्रिज था, उसने कुछ ऐसे काम करे थे कि लोग उसे इडियट किंग मानते हैं। तो बेसिकली जब कार्ल फ्रिट्ज एल्डिया का राजा था तो उसके परिवार में ही सारे Titans थे। ऑब्वियसली इतने सालों से परिवार चल रहा था तो परिवार बड़ा हो गया था, डाइवर्ज हो गया था। ऑब्वियसली परिवार बड़ा है, उसमें Titans की पावर्स डिवाइडेड है, तो कलेश तो होगा ही ना भैया। ऐसा ही कलेश होता है हमारे घर में भी, हमारे रिश्तेदार लगा देते हैं मिर्ची वगैरह कुछ और फिर आपकी लग जाती है। सेम चीज यहाँ हुआ। तो कार्ल फ्रिट्ज को ये सब पसंद नहीं आ रहा था, साथ ही उसे यह भी प्रथा पसंद नहीं था कि लाश वगैरह को खाना पड़ता है, तो वो सोचा कि इस सबको एक बार के लिए खत्म किया जाए। तो इसीलिए उन्होंने टाइबर फैमिली के साथ कोलैबोरेट किया। कोलैबोरेट वर्ड सही नहीं लग रहा, षड्यंत्र रचा, ये वर्ड ज्यादा अच्छा है। अब मैं आपको बता दूं कि टाइबर फैमिली भी एक्चुअली फ्रिट्ज फैमिली से ही बिलोंग करती है, जिनके पास वॉर हैमर टाइटन है। ऑब्वियसली इतना ब्रांच हो गया है फैमिली तो अलग अलग नाम आ रहा है। तो बेसिकली इनका प्लान ये था कि ये लोग एल्डियन फैमिली में ही फूट डाल देंगे, जिससे सभी लोग आपस में ही लड़ जाएंगे। समझ रहे हो, बहुत अच्छा प्लान है। आपके घर पे भी ताऊ मौसी चाचा चाची इधर उधर कुछ कुछ ये सब करते रहते होंगे। इस काम को अंजाम देने के लिए किंग ने हेलोस नाम के एक मार्लियन सोल्जर को चुना, जो कि इसका फेस बनेगा। बेसिकली वो चीज कि पीछे से पेंच मैं लगाऊं और फटे बिल किसी और पे। तो हेलोस को फ्रंट पे रख के किंग ने अपने ही परिवार में फूट डाल दिया और यहीं से शुरू हुआ the great Titan war. वैसे में एल्डियंस आपस में ही लगे पड़े थे, गुत्थम गुत्थी चल रही थी और इस सिचुएशन का फायदा कौन उठाया? मार्लियंस। तो मार्लियंस ने बेसिकली एल्डिया पे हमला कर दिया, उन्हें काइंड ऑफ हरा दिया और इसमें उनकी मदद किसने करी? टाइबर फैमिली ने। तो देख रहा है विनोद कैसे आजकल किसी पे ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। इस दौरान मार्ले ने armoured cart, female colossal jaw और बीस्ट टाइटन को हथिया लिया था। जब ग्रेट टाइटन वॉर अपने चरम सीमा पे थी तो ऐसे में किंग फ्रिट्ज ने बचे खुचे एल्डियंस को और अपने कुछ परिवार वालों को लेकर पैराडाइज आइलैंड चले गए। वहां पे उन्होंने कई सारे एल्डियंस को Colossal Titan बना दिया और उन्हें तीन रिंग्स में खड़ा कर दिया, ठीक उसी तरह जैसे तीन रिंग्स में वॉल्स हैं। Then उन्हें पत्थर का बना के वॉल्स का इजाद किया गया। तो देख रहे हो वॉल्स कैसे बना था, ह्यूमंस ने ही बनाया है काइंड ऑफ, लेकिन हाँ Titans का बहुत हाथ था इसमें। अब यहाँ पे किंग थोड़ा सा दिमाग लगाया और उसने टाइबर फैमिली को एक तरह से धमकी दे दी, अगर वो लोग पैराडाइज आइलैंड पे हमला करते हैं तो वो वॉल के अंदर सभी लोगों को Colossal Titan बना के पूरे दुनिया पे नर्क ले आएगा, मतलब एकदम से अटैक कर देगा। बेसिकली उनका कहना था हमें अकेले छोड़ दो, हम यहाँ रहना चाहते हैं। किंग ऐसा इसलिए किया था ताकि कोई भी पैराडाइज आइलैंड पे हमला ना करे, लेकिन हम सब जानते हैं कि ये हवा हवाई बातें हैं, झूठ मूठ बातें हैं।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
अब आप यहाँ पूछ सकते हो कि भाई एल्डियंस ने सवाल नहीं उठाया क्या जब उनको वॉल्स के अंदर इस तरह से बंद किया जा रहा था? वेल, जब सारे लोग वॉल्स के अंदर आ गए थे तो ऐसे में किंग ने फाउंडिंग टाइटन के पावर्स की मदद से सबके मेमोरी को मैनिपुलेट कर दिया। जी हाँ, उन्होंने बताया कि हमें सिर्फ दुनिया में बचे हुए कुछ लोगों में से एक है और बाहर सिर्फ Titans हैं जो हमला करते हैं। तो समझ रहे हो कैसे मैनिपुलेशन यहाँ पे हुआ, जिस वजह से लोग वॉल्स के अंदर इतने सालों से रह रहे हैं। किंग फ्रिट्ज ने अपने परिवार को बचाने के लिए अपना नाम फ्रिट्ज से रीस कर दिया और फ्रिट्ज नाम किसी और को दे दिया। तो जिसे नाम दिया गया वो नया राजा बना। और कार्ल फ्रिट्ज की बात की जाए तो वो अपने फैमिली के साथ छिप छिपा के रहने लगे। लेकिन यहाँ नोट करने वाली बात यह है कि जब एल्डियंस की मेमोरी मिटाई जा रही थी तो कुछ ऐसे भी लोग थे जिनकी मेमोरी नहीं मिटी थी। वो लोग थे द एशियन क्लैन के लोग और the Ackerman clan के लोग। तो चलिए इन दोनों क्लैन्स में भी थोड़ा बात कर लेते हैं। तो द ग्रेट टाइटन वॉर से पहले एल्डियन एम्पायर और हिजुरू एक दूसरे के साथ अच्छा संबंध रखते थे। हिजुरू बेसिकली एक एशियन कंट्री है attack on titan यूनिवर्स में। अब शोगुन क्लैन का एक बेटा था जिसका रिश्ता फ्रिट्ज परिवार से काफी ज्यादा क्लोज था। तो जब कार्ल फ्रिट्ज पैराडाइज आइलैंड में रहने गए तो उन्होंने उस सन को अपने साथ शोगुन क्लैन को आने का इनवाइट देते हैं और उसके बाद शोगुन क्लैन को ही एशियन क्लैन की पहचान मिली। तो देखा जाए तो जब कार्ल फ्रिट्ज ने फाउंडिंग टाइटन के पावर का इस्तेमाल करके एल्डियंस की मेमोरी को मिटाई तो इस एशियन क्लैन के लोगों की मेमोरी नहीं मिटी क्योंकि वो एल्डियंस थे ही नहीं। Now coming to Ackerman clan, basically ये क्लैन होता था किंग को प्रोटेक्शन देने के लिए। ऑब्वियसली बात है जब किंग फ्रिट्ज पैराडाइज आइलैंड पे आए थे तो इन लोगों को भी साथ लेकर आए थे। अब यहाँ एकरमैन्स को किंग फ्रिट्ज का प्लान पसंद नहीं आया और ऐसे में उन्होंने इसके खिलाफ विरोध कर दिया। अब यहाँ ऑब्वियसली इनका भी मेमोरी अल्टर नहीं हुआ था क्योंकि वो एल्डियन क्लैन से नहीं थे। तो आप समझ ही रहे होगे अब सिचुएशन क्या होगा। बेसिकली एकरमैन्स और एशियंस जो है वो एल्डियंस को बताने लग गए थे कि भैया तुम्हारी हिस्ट्री क्या है। ऑल्दो उनकी मेमोरी चली गई थी लेकिन उनको बताने लग गए थे और ये बात किंग को पसंद नहीं आई। तो ऐसे में किंग क्या करेगा? वेल, वो इन क्लैंस के एक एक मेंबर को चुन चुन के मरवाने लगा। देख रहे हो पॉलिटिक्स यहाँ का कितना ज्यादा है, रियल लाइफ जैसा लग रहा है कुछ। ऐसे में एकरमैन क्लैन के लीडर्स ने अपने क्लैन से कहा कि हमें लोगों को बाहरी दुनिया के बारे में बताना बंद करना होगा वरना हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में बचे खुचे जो भी एकरमैन्स थे वो पहाड़ियों में रहने लगे या फिर अंडरग्राउंड सिटीज में। यहां मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो एल्डियंस वॉर में बच गए थे लेकिन किसी तरह से वो पैराडाइज आइलैंड नहीं आ पाए थे, उन एल्डियंस को इंटरमेंट जोन में जबरदस्ती डाल दिया गया था। किनके द्वारा? मार्लियंस के द्वारा। ऑब्वियसली वहां पे जो मार्लियंस थे वो बेसिकली एल्डियंस के साथ बहुत बुरा बर्ताव करते हैं, काइंड ऑफ उन्हें डेविल मानते हैं। उनका ट्रीटमेंट दिन प्रतिदिन खराब होता चला गया और जो भी एल्डियंस मार्लियंस की बात नहीं मानते थे उनको बेसिकली प्योर टाइटन में तब्दील करके वो पैराडाइज आइलैंड के पास छोड़ दिया जाता था। अब ऑब्वियसली ये जो टॉर्चर था वो कुछ एल्डियंस को पसंद नहीं आया तो उन्होंने क्रांतिकारियों का एक ग्रुप बनाया, लेकिन जल्द ही इस ग्रुप को मार्लियंस ने खत्म कर दिया। इस ग्रुप में एरन क्रूगर के फादर भी थे। अब मैं आपको बता दूं कि एरन क्रूगर ही वो इंसान है जिसने ग्रीशा येगर को अपना अटैक टाइटन दिया था। उसके बारे में भी हम आगे जानेंगे। तब तक आप लाइक बटन को क्लिक कर दो वीडियो के, शेयर भी कर दो थोड़ा वीडियो को, रीच बढ़ जाती है उससे। खैर अपने पिता की गलतियों से सीख के एरन ने अपना ही एक क्रांतिकारियों का ग्रुप बनाया जिसमें ग्रिशा ने भी पार्टिसिपेट किया। एरन क्रूगर उन्हें the owl के फेक नाम से उन्हें एल्डिया के हिस्ट्री या मेरे इन लोगों के बारे में बताता था। बताता कैसे था? वेल, उन्हें लेटर्स भेजता था। अब इस ग्रुप में ग्रिशा येगर और डीना फ्रिट्ज को एक दूसरे से प्यार हो गया। ग्रिशा ने इस ग्रुप को इसलिए ज्वाइन किया था क्योंकि उसे अपनी बहन के मौत का बदला लेना था। जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि उसकी बहन को कुत्तों के सामने मार के खिला दिया गया था। देख रहे हो कितना डार्क ये एनिमे है, लेकिन स्टोरी उतनी ही जबरदस्त है। वहीं डीना फ्रिट्ज रॉयल फैमिली से थी और वापस से वो एल्डियन के एम्पायर को एस्टैब्लिश करना चाहती थी। तो उन दोनों की शादी हुई जिसके बाद एक बच्चा हुआ जिसका नाम था जीक येगर। इसके कुछ सालों बाद मार्लियंस ने वॉरियर यूनिट की अनाउंसमेंट करी जहां पे पांच साल से लेकर सात साल के उम्र में ही लोगों को रिक्रूट करके उन्हें ट्रेनिंग दी जाती थी। बेसिकली इन वॉरियर्स में से जो भी अच्छा वॉरियर बनेगा उन्हें जो छह Titans इन्होंने कैप्चर करा था, उसके में से किसी की पावर मिल जाएगी जिससे भी वो कॉम्पेटिबल होंगे। ग्रिशा को लगा कि ये अपॉर्चुनिटी का यूज करके वो अपने बेटे जीक को एक टाइटन शिफ्टर बनाकर पैराडाइज आइलैंड में भेजेगा और वहां से फाउंडिंग टाइटन की पावर लेके आएगा। लेकिन जीक यहाँ वो काम करी जो मेरी एक्स किया करती थी, स्निचिंग। तुम्हें क्या लगा बिचिंग बोलूंगा? नहीं नहीं, स्निचिंग, स्निच करना। उसने बेसिकली मार्लियन पुलिस को यह बता दिया कि मेरे मम्मी पापा का एक ग्रुप है, वो लोग आपके खिलाफ है, क्रांतिकारी है, मार डालो उन्हें। मतलब मार डालो नहीं बोला, लेकिन बक दी जाके वहां सारा, तो ऑब्वियसली मारे ही जाएंगे ना। वैसे में होना क्या था, इन सबको कैप्चर कर लिया गया, हाँ मारा नहीं गया, बट हाँ कैप्चर करके इन्हें पैराडाइज आइलैंड की तरफ भेज दिया गया, जहां उन्हें प्योर टाइटन बना दिया जाता। अब यहाँ मैं आपको बता दूं कि मार्लियंस ने the great Titan war के बाद अपना एक टाइटन बायोलॉजी रिसर्च सेंटर जैसा कुछ बना लिया था, जहां पे उन्होंने एक टाइटन सीरम का इजाद किया और इस सीरम से वो किसी भी इंसान को प्योर टाइटन में तब्दील कर सकते हैं। वो उन सबको आइलैंड पे ले गए जहां उन्हें प्योर टाइटन में तब्दील कर दिया गया, लेकिन ग्रीशा येगर को एक ऑफिसर ने छोड़ दिया। वो ऑफिसर बेसिकली चाहता था कि वो ग्रीशा को उस वॉल से गिरा देगा और जो प्योर Titans बन गए हैं, एकदम दिमाग खो चुके हैं, वही लोग उसको मारेंगे, बेसिकली उसके दोस्त। लेकिन यहाँ एक और मार्ल ऑफिसर था जिसने इस मोटे से ऑफिसर को नीचे गिरा दिया। ये ऑफिसर और कोई नहीं बल्कि एरन क्रूगर द आउल ही था। वो फिर अपने हाथ को काट के अपने टाइटन फॉर्म में आ गया एंड ऑब्वियसली वो था अपना अटैक टाइटन। तो इस फॉर्म में आने के बाद वो सभी जो वहां शिप्स थे ऑफिसर्स के सबको डिस्ट्रॉय किया एंड then वो ग्रिशा के पास आया। उसने ग्रिशा को कहा कि तुम मेरे अटैक टाइटन को इनहेरिट कर लो, देन फाउंडिंग टाइटन की पावर्स को पाके एल्डिया को फाइनली उसके फुल ग्लोरी में रिस्टोर करो। अब आप यहाँ बोलोगे भैया ये काम तो एरन क्रूगर भी कर सकता था ना, उसने ग्रिशा को ही क्यों चुना? वेल, आपको याद है यमीर का कर्स? जी हाँ, एरन क्रूगर का तेरह साल ऑलमोस्ट पूरा होने आया था, यानी कि इसके बाद वो मारा जाता, तो वो किसी फ्रेश ब्लड को जो कि स्टार्ट से शुरू कर सके, अपना टाइम ले सके, प्लान बना सके, उसको देना चाहता था और इसीलिए उसने ग्रिशा को चुना। तो इसके बाद ग्रिशा ने अटैक टाइटन को ले लिया, देन वो वॉल्स के अंदर रहने लगा, देन शादी भी कर लिया एंड देन अपना एक पूरा सेटअप बना लिया और इसी के बाद जन्म हुआ एरन येगर का। तो अगर हम फास्ट फॉरवर्ड करते ईयर 845 पे, तो मार्ले ने अपने यूनिट को पैराडाइज आइलैंड भेजा फाउंडिंग टाइटन को लाने के लिए और यहीं से Attack on Titan का सीजन वन चालू होता है। अब यहां से तो आपने एपिसोड्स देखा ही होगा, कहानी को आप कनेक्ट कर ही पाएंगे कि फिर क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, तो समझ जाओ, कनेक्ट कर लो अपने आप। यहाँ मैं एक लास्ट पॉइंट बोलना चाहूंगा कि वॉल्स के अंदर रहने के कारण एल्डियंस की जो टेक्नोलॉजी है वो कुछ साल पीछे चली गई है, मतलब कुछ दशकों पीछे चली गई है, क्योंकि ऑब्वियसली वॉल्स के अंदर उतनी आपकी एडवांसमेंट तो नहीं होगी जितनी बाहर वाले लोगों की हो रही है। ये सब झलक आपको कहीं ना कहीं एनिमे में भी देखने को मिली होगी। अब यहाँ से जो आगे कहानी है वो हमने एनिमे में देख रखी है। जैसे जैसे नया सीजन आएगा मैं आपको बताता जाऊंगा पार्ट्स में कुछ टॉपिक्स पकड़ पकड़ के। तो हाँ, अगर Attack on Titan में आपको है बहुत ज्यादा इंटरेस्ट तो इस वीडियो पे 20 के लाइक्स पूरा कर देना, ताकि मैं समझ पाऊँ कि आपको इंटरेस्ट है, मैं और भी वीडियो इस एनिमे पे लाता रहूं, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, इसकी आइडियोलॉजी हो, फिलोसफी हो, बहुत कुछ कवर करना है। तो जल्दी जल्दी लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, ट्वेंटी थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट करना है, ठीक है ना। और वीडियो ज्यादा ही पसंद आ गया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकॉन को भी दबा देना, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस आती रहेगी इस चैनल पे। I will see you guys in the next one. Peace out.